ओके, सो आपकी डिमांड पर Arduino programming with C language का नया बैच हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं। और मैं बता दूं कि इस बैच में, इस कोर्सेज में मैंने बहुत सारे चेंजेस किए हैं। इससे पहले जो बैचेस थे सेम कोर्स का, उसमें क्या था कि मुझे लगा कि c programming के ऊपर और भी ज़्यादा क्लासेस होने चाहिए थे और उसमें programming एक्सरसाइज भी होने चाहिए थे। तो मैंने कुछ चीज़ें यहाँ पे इंक्लूड की है और वो जो हमारा पिछला बैचेस जो चलते थे जिसमें हमारे वो कोर्सेज थे उसी में मैंने कुछ इंक्लूड किया है और ये कोर्स आपके लिए बहुत ही शानदार होने वाला है। तो पहले आप वीडियो को एंड तक ध्यान से सुने, एक एक चीज़ को समझें, उसके बाद ही आपको ये कोर्स ज्वाइन करना है। ओके, देखो सबसे पहले कोर्स का कंटेंट बता दूं तो सबसे पहले आपको यहाँ पे c programming पूरा डीपली बताया जाएगा, पूरा अच्छे से c programming एक एक लाइन का कोड मैं लिख करके अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा और c programming का क्लासेस जो है हमारे यहाँ पे बढ़ा दिए गए हैं। ठीक है, जो पिछले बैचेस में जो हमारे चलते थे उसके कंपैरिजन में अब हमारे c programming के क्लासेस कुछ ज़्यादा चलेंगे। उसके पीछे रीजन ये है कि मैंने यहाँ पे programming एक्सरसाइज इसको इंक्लूड कर दिया है और programming एक्सरसाइज इसमें ज़्यादा से ज़्यादा आपको करवाए जाएंगे सो that कि आपका programming स्किल और अच्छे से डेवलप हो। ओके, जब ये दोनों चीज़ें हो जाएंगे तब हम लोग arduino prgramming में जंप करेंगे, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा क्लास जो हमारा है वो c programming के ऊपर ही चलेगा, क्योंकि अगर आपको c programming का फंडा अच्छे से क्लियर है तो आप arduino prgramming से खेल जाओगे, वो ऑटोमेटिकली आप समझ जाओगे। ठीक है, उसके बाद मैं इसमें आपको proteus और tinkercad ये दोनों चीज़ें के बारे में भी बताने वाला हूँ। और इसके साथ साथ मैंने यहाँ पे जो न्यू चीज़ें इंक्लूड किया है कि आपको कुछ कोड भी arduino के करवाए जाएंगे और कुछ प्रोजेक्ट्स, जैसे कि प्रोजेक्ट नहीं कह सकते उसको, आ, किसी खास कंपोनेंट का, जैसे कि सर्वो मोटर, एलसीडी, एलडीआर और ब्लूटूथ, डीटीएमएफ, ये पांच चीज़ों का programming आपको बताया जाएगा। ओके, तो ये आपके लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है और इसमें काफ़ी शानदार चीज़ें आप सीखने वाले हो। अब बात यह है कि ये कोर्स कौन लोग ज्वाइन कर सकते हो। मैं बता दूं कि इस कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आपको पहले से कोई भी नॉलेज नहीं चाहिए। आपको अगर जीरो नॉलेज भी है programming में तो भी आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हो, क्योंकि मैं पूरा जीरो लेवल से लेकर के एडवांस लेवल तक आपको सिखाऊंगा। ठीक है, अभी यहाँ पे आपको सिर्फ एक जूम एप्लीकेशन चाहिए होगा जहां पे हम लोग क्लास करेंगे। क्लास जो होगा वो डायनेमिक होगा, मतलब आप जूम एप्लीकेशन के थ्रू आप मेरे से कनेक्ट होंगे, मेरा वॉइस आप तक जा रहा होगा, आपका वॉइस मेरे तक आ रहा होगा। कोई भी डाउट होता है आप उसी वक्त पूछोगे और उसी वक्त अपना डाउट क्लियर कर लोगे। इसीलिए ये जो कोर्स होगा, ये जो बैच होगा, इसमें हम लिमिटेड नंबर ऑफ स्टूडेंट को ही ज्वाइन करने वाले हैं, क्योंकि हर एक से कम्युनिकेट करना पड़ता है और हर एक का डाउट भी क्लियर करना पड़ता है। तो ज़्यादा स्टूडेंट हम लोग लेने वाले नहीं है, इसीलिए आप जल्दी से जल्दी इसको अप्लाई कर देंगे। और जो लोग अप्लाई करेंगे उनको कॉन्टेक्ट किया जाएगा, कॉल किया जाएगा, उनके बाद आगे का प्रोसेस बताया जाएगा उनको। ठीक है ना। इस कोर्स के बारे में मैं बता दूं कि ये कोर्स हमारा फर्स्ट मार्च से स्टार्ट हो रहा है और ड्यूरेशन जो है वो फोर्टी डेज का है। पहला वाला जो कोर्स था सेम चीज़ के लिए वो ट्वेंटी फाइव डेज का था और उसमें प्रॉब्लम यही आ रहा था, मैंने जो फील किया कि शायद programming एक्सरसाइजेस और ज़्यादा होने चाहिए था, इसीलिए मैंने उसमें नंबर ऑफ क्लासेस बढ़ा दिए। वो जो कोर्स का फी था वो ट्वेल्व हंड्रेड था, ये फिफ्टीन हंड्रेड है। तो मैं नहीं चाहता था कि दो तीन सौ रुपये के चलते आपको थोड़ा सा इधर उधर हो जाए तो गड़बड़ हो जाएगा। तो अगर आप सीख ही रहे हो तो फिर आप थोड़ा सा और टाइम दो और अच्छे से सीखो, राइट। तो programming एक्सरसाइज मैं इसमें बढ़ा बढ़ा दिया हूँ, क्योंकि उधर क्या होता था कि मैं programming एक्सरसाइज टास्क के रूप में देता था और आप टास्क करते थे, और फिर उसमें क्या होता था कि मैं क्लासेस में programming एक्सरसाइज नहीं करवा पाता था। लेकिन इस कोर्स में मैं आपको programming एक्सरसाइज खुद करवाऊंगा, आपको समझाऊंगा, सारा लॉजिक आपको डेवलप करवाऊंगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे क्या है, क्लास का जो टाइमिंग होगा वो रात के नौ बजे होगा, और क्लास का जो रिकॉर्डिंग होगा, हर दिन का क्लास का रिकॉर्डिंग आपको फेसबुक के एक प्राइवेट ग्रुप में ज्वाइन किया जाएगा आपको, और वहीं पे आपको हर दिन का क्लास का रिकॉर्डिंग प्रोवाइड करवाया जाएगा। तो ये पूरा का पूरा सीन है। कोर्स का कंटेंट मैं अगर आपको दिखाना चाहूँ तो दिखा सकता हूँ। उसमें क्या है कि पहले आपको सी लैंग्वेज पूरा अच्छे से बताया जाएगा, ठीक है, मैं बार बार बोल रहा हूँ। तो ये है कंटेंट हमारा ना, c programming में इतने सारे हैं, मैंने मेन मेन टॉपिक यहाँ पे लिखा हुआ है, हालांकि इसके अंदर बहुत सारे टॉपिक है, है ना। अब ये सारा चीज़ है। उसके बाद यहाँ पे देखो आ, कुछ कोडिंग जो मैंने बोला था वो servo motor, LCD, LDR, DTM, Bluetooth, इसके लिए भी कोडिंग आपको बताया जाएगा। और ये सारी की सारी चीज़ें हैं, आपको मजा आएगा पूरा का पूरा, ठीक है ना। अगर आप इसमें देखोगे तो जो चीज़ c programming में नहीं है और arduino prgramming में अलग से है, उसको भी आपको यहाँ पे बढ़िया से बताया जाएगा। ये सारा का सारा कंटेंट आप देख सकते हो। फर्स्ट क्लास है, आपको सीखने में मजा आएगा। एकदम जीरो लेवल से मैं स्टार्ट करूंगा, आपको कुछ नहीं आता है ना, फिर भी आप इसको ज्वाइन कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम कहीं पे दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। बशर्ते आपको जल्दी से जल्दी ज्वाइन करना है। देखो आप लोग शिकायत करते हो कि सर आपने मुझे ज्वाइन नहीं किया, आपने मेरे को कोर्स में नहीं लिया। देखो आप लेट से ज्वाइन करते हो, फिर मैं कैसे लूँ? मैंने बोला ना कि मैं लिमिटेड नंबर ऑफ स्टूडेंट को ही लेता हूँ, क्योंकि हर एक से कम्युनिकेट करना पड़ता है, हर एक से बातचीत करना पड़ता है, हर एक का डाउट क्लियर करना पड़ता है, और वैसे भी नंबर ऑफ क्लासेस कम रहते हैं तो फिर प्रॉब्लम हो जाता था। तो यहाँ पे नंबर ऑफ क्लासेस हालांकि ज़्यादा हैं, तो आप ज्वाइन करो, ठीक है। और मैं 10-12 स्टूडेंट को ही लूंगा, उससे ज़्यादा नहीं, क्योंकि हर एक से मैंने बोला ना कम्युनिकेट करना पड़ता है, ठीक है। संडे हमारा ऑफ रहेगा, हर दिन क्लास चलेगा एक एक घंटा, राइट। तो ये सीन हमारा होने वाला है। तो आप फटाफट से डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया गया है, डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दिया गया है उसमें आपको जाकर के वो फॉर्म फिलअप कर देना है। और एक चीज़, आप लोग फ़ोन नंबर कभी भी गलती नहीं दोगे, क्योंकि बहुत सारे लोगों को मैं कांटेक्ट इसलिए भी नहीं कर पाता हूँ क्योंकि फ़ोन नंबर पता नहीं रीचेबल, मतलब वो सही से मतलब नेटवर्क वगैरह का कुछ इशू होगा या सिम बंद रहता है, ऐसा कोई नंबर देते हैं तो फिर कांटेक्ट नहीं हो पाता है, राइट। तो आप सही से नंबर दें। व्हाट्सएप नंबर भी मैंने यहाँ पे लिया हुआ है, तो ये डिटेल आप अच्छे से फील करें अगर आप सीखना चाहते हो तो, राइट। तो ये था सारा का सारा चीज़, आप जल्दी से करें, अगर आप लेट करोगे तो फिर आप मिस कर जाओगे, ठीक है। चलो ठीक है, ओके बाय, thank you.